मैं आपके सामने हाजिर हूँ इस हफते की कुछ और नई वेकेंसी के साथ जिसके अंदर सबसे पहली वेकेंसी जो आई है वो आई है Central Reserve Police 4CRPF की तरफ से टोटल वेकेंसी की बात करूँ तो 789 वेकेंसी यहाँ पर निकल कर आई है पोस्ट की बात करें तो Penhouse हेड कॉंस्टेबल, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर की पोस्ट यहाँ पर निकली है eligibility की बात करूं तो 10th matriculation, diploma या degree में से required पोस्ट के लिए कोई भी qualification यहाँ पर चल जाएगी age limit की बात करें तो 18 से लेकर 30 years तक की age limit होनी चाहिए last date की बात करूं तो 31st august 2020 की last date यहाँ पर दी गई है जो की अभी काफी दूर है हम आराम से form को fill कर सकते हैं अगर मैं बात करूं starting date की तो that is 20 July 20 July में form निकाला गया था और 31st august तक यह रहेगा application fee की बात करूं तो यहाँ पर 0 से लेकर 200 तक की application fees हो सकती है salary की बात करें तो 21,700 से लेकर 1,42,400 तक की salary दी जाएगी and that is a very very good salary इसके बात करूं mode of application की तो mode of application पूरी तरह से offline होने वाला है बिलकुल आपको जाना पड़ेगा जाकर form को भरना पड़ेगा submit करना पड़ेगा और जाधा जानकारी के लिए इससे related जाधा जानकारी के लिए आप जा सकते है www.crpf.government.in चलते हैं अपनी अगली वेकेंसी की तरफ जो आई है National Seed Corporation Limited NSCL की तरफ से जिसके अंदर total vacancies आई है 220 पोस्ट की बात करूं तो असिस्टेंट लीगल मेनेजमेंट ट्रेनी, सीनियर ट्रेनी, डिपलोमा ट्रेनी, ट्रेनी और ट्रेनी मेट या फिर आई टी आई के लिए यहाँ पर vacancies निकली है एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करूं तो 12 आई टी आई डिपलोमा लॉड डिग्री, बी-ई, बी-टेक, बी-कॉम, बी-सी-ए, बी-सी, ग्रेजुएशन, एम-सी और MBA में से required post के लिए आपकी qualification हो सकती है एज लिमिट की बात करें तो maximum to maximum यहाँ पर 30 years तक की एज लिमिट दी गई है एप्लिकेशन फी की बात करूं तो 0 से लेकर 500 रुपीज तक की application fees हो सकती है last date to apply करें अगर तो 4th of August 2020 की यहाँ पर last date दी गई है एप्लिकेशन मोड यहाँ पर पूरी तरह से online होने वाला है इसका मतलब आपको जो form भरा जाएगा वो भरा जाएगा पूरी तरह से online salary की बात करूं तो 17,952 से लेकर 77,000 तक की salary यहाँ पर दी जाएगी जादा जानकारी के लिए आप जा सकते हैं www.indiaseeds.com पर इसी तरह की technical और non-technical से related notifications पाने के लिए चैनल को subscribe करना ना भूले साथ में bell icon को भी दबा कर रखे ताकि आने वाली job से related जितनी भी notifications है वो आप तक पहुँच सके और जरूर comment करके जरूर बताएं कि आपको यह जो series चली है mission नौकरी वाला के नाम से यह आपको कैसी लगी और इसी के साथ मैं आपको मिलता हूँ next Sunday शाम 6 बजे